Hi guys, welcome back to my channel and welcome back to yet another video. So आज की वीडियो में हम एक्सप्लोर करने वाले हैं lajpat nagar market. सो ये मेरा भी फर्स्ट टाइम था जब मैं lajpat nagar गई थी। तो ये lajpat nagar की सेंट्रल मार्केट है। सो हम इसको आज एक्सप्लोर करने वाले हैं। नाउ इससे पहले मैंने कोई भी व्लॉग lajpat nagar पे नहीं डाला है क्योंकि ये मेरा भी फर्स्ट टाइम है एंड मार्केट मुझे बहुत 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 अच्छी लगी। So without any further ado let's get started and देखते हैं मुझे वहाँ पे क्या क्या देखने को मिला। So as soon as you entered in the market, so आपको ना वहाँ पे हर जगह ना ट्रेडिशनल वेयर दिख जाएंगे एंड काफ़ी ब्रांडेड शोरूम्स भी होते हैं वहाँ पे। If you are into branded stuff so आप वहाँ से जाके भी ले सकते हो। बट मार्केट मुझे पर्सनली इतनी ज़्यादा अच्छी लगी। सो एंटर करते ही मुझे ये शॉप दिखी जिसमें इतने सुंदर, अगर आपको एथनिक वेयर चाहिए या वेडिंग के लिए आप कुछ ढूंढ रहे हो ना, तो आप lajpat nagar market को चेकआउट कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको शॉल, सूट्स एंड बिल्कुल स्टिच मिलेंगे, तो आपको कोई ऐसे फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। तो यस, यहाँ पे आपको इस तरीके से ना सरोजनी नगर जैसे स्टॉल्स भी मिल जाएंगे, बट थोड़े से प्राइस ही होते हैं। ये 500 के 2 स्वेटर्स बोल रहे थे भैया। इनके स्वेटर्स बहुत अच्छे थे, फ्रेश थे काफ़ी ज़्यादा, मतलब कुछ कटे हुए नहीं थे, मतलब मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा इनका कलेक्शन। सो यस, ये मैंने वहाँ पे देखा एंड इतनी ज़्यादा वैरायटी में यहाँ पे कलर्स ही कलर्स थे ना, पूरी मार्केट में जिधर देखोगे ना आपको डिफरेंट डिफरेंट कलर्स, पैटर्न्स बहुत सारे मिल जाएंगे। तो यस, मैं ये वाला स्टॉल देख रही थी एंड मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगे। मतलब सरोजनी नगर में आपको ऐसे बहुत ही कम देखने को मिलते हैं, आपको थोड़ा डिग इन करना पड़ता है उसके लिए, बट उस हिसाब से मुझे lajpat nagar में काफ़ी ज़्यादा वैरायटी मिली। एंड यस, तो हम आगे बढ़ते हैं। आगे आपको फिर से सूट्स के काफ़ी ज़्यादा शॉप्स मिल जाएंगे एंड यहाँ पे आपको स्टिच भी मिल जाएंगे, सेमी स्टिच भी मिल जाएंगे। तो ये एक शॉप थी लिबास के बिल्कुल ऑपोजिट। तो मुझे इनका सूट का कलेक्शन ना पर्सनली बहुत ज़्यादा अच्छा लगा था। एंड ये सबसे ज़्यादा बहुत ज़्यादा फेमस है ब्लाउजेज़ वहाँ पे lajpat nagar में। तो आपको बहुत सारी ऐसी शॉप्स मिलेंगी जो ब्लाउज़ वगैरह सेल करते हैं एंड इसमें ना आपको एक्सेल तक भी साइज़ मिल जाते हैं। तो if you are looking कि अगर आपको वेडिंग में चाहिए या हैवी से हैवी ब्लाउज़, बहुत डेंटी काम में भी ब्लाउज़ मिल जाएगा, एम्ब्रॉयडरी में भी मिल जाएगा। तो बहुत सारी रेंज थी, प्राइजेस वाइज भी बहुत डिफरेंट डिफरेंट अलग अलग था सब कुछ। Then उसके बाद आपको मिल जाएंगे ट्रेडिशनल इयररिंग्स की शॉप। इस शॉप का नाम है मोतीराम धर्मदास शॉप। एंड इनके ना लेफ्ट साइड पे लगे हुए थे सारे ट्रेडिशनल, लाइक जितने भी ट्रेडिशनल ज्वेलरी हो सकती है ना वो उन्होंने इतने बड़े बोर्ड पे लगाई हुई थी। इतना ज़्यादा अच्छा कलेक्शन था। एंड इनके पास ना बैंगल्स की भी थी, लाइक अगर आप ऑक्सीडाइज लेना चाहते हो या साड़ी के साथ का लेना चाहते हो। And as you can see यहाँ पे सेल बोर्ड्स लगे हैं, वन फिफ्टी रुपीज़ का सेट मिल जाएगा। तो इस इस टाइप से वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा वैरायटी थी। वहाँ पे क्लचर्स थे, पिन्स थे, हेयर जूड़ास थे और हेयर एक्सेसरीज थे काफ़ी ज़्यादा। एंड एच एन एम वगैरह में जो आपको क्लेचर्स मिलते हैं ना, वो वहाँ पे आपको मिल रहे थे फिफ्टी फिफ्टी रुपीज़ के। तो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी पर्टिकुलरली ये शॉप। अगर आप lajpat nagar जा रहे हो ना तो आप यहाँ से काफ़ी सारी चीज़ें ला सकते हो। एंड मैंने भी कुछ कुछ चीज़ें शॉप की हैं, लाइक कि मेरा फर्स्ट टाइम था तो मैंने काफ़ी सारी चीज़ें तो नहीं कहूँगी, बट मैं कुछ कुछ चीज़ें वहाँ से लाई हूँ। अगर आपको हॉल देखना है तो डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में आप मुझे बता सकते हो, मैं आपके लिए हॉल भी डेफिनेटली कर दूँगी। ज़्यादा चीज़ें नहीं है तो मैं शॉर्ट वीडियो में वो हॉल कर दूँगी आपके लिए। एंड इसी शॉप के बाहर ना ऐसे फिफ्टी रुपीज़ का एक राउंड स्टॉल लगा हुआ था एंड ट्रेडिशनल इयरिंग्स में हंड्रेड रुपीज़ का लगा हुआ था। इसमें भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे you know pieces थे, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। एंड ये एक शोरूम था रास करके, तो यहाँ पे ना आपको वर्सिटी जैकेट्स बहुत अच्छी मिल रही थी। एंड इनके पास भी इतनी बड़ी शॉप थी, लाइक पूरी अंदर तक ये शॉप थी। एंड इसके जस्ट बगल में थी ये हेयर एक्सटेंशन की शॉप। मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगी कि मैं किसी भी मार्केट में ना इस तरीके की हेयर एक्सटेंशन की ना शॉप नहीं देखी है। तो यहाँ पे विग्स ले सकते हो आप, एक्सटेंशंस ले सकते हो एंड कलर वाले जो हेयर एक्सटेंशंस होते हैं, स्ट्रैंड्स होते हैं, जूड़ा होते हैं, जूड़ा एक्सेसरीज होती हैं, और आप अपने कलर, हेयर कलर के अकॉर्डिंगली यहाँ से चूज़ कर सकते हो। एंड यहाँ से अपने लिए हेयर एक्सटेंशंस भी ले सकते हो, पैचेस भी, बैंग्स भी, सब मिलते हैं। एंड इसी शॉप में ना एक साइड थी जहाँ पे एक्सटेंशंस थे एंड एक साइड पे ना आपको इस तरीके के स्वेटर्स वगैरह मिल रहे थे। एंड आई मस्ट से कि इनकी क्वालिटी बहुत अच्छी है as compare to other markets. तो यस, यहाँ पे वूलन स्कर्ट्स थे, मिक्स्ड था ये। एंड इसके बिल्कुल ऑपोजिट, रास शोरूम के बिल्कुल ऑपोजिट थोड़ा आगे जाके ये एक स्टॉल, मतलब एक शॉप थी जिसमें बाहर ना आपको एथनिक फुटवेयर मिल रहे थे। तो कोल्हापुरी चप्पल्स मिल रही थी, सैंडल्स, फ्लैट्स एंड घर में पहनने के लिए ये फरी स्लीपर्स मिल रहे थे। And most important thing, Lajpat Nagar में काफ़ी सारी ऐसी शॉप्स है जो ना जूतियाँ सेल करते हैं एंड फुल्ली एम्ब्रॉयडेड भी एंड ब्राइडल कलेक्शन भी वहाँ पे होता है जूतीज़ का। तो मुझे बहुत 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 अच्छा लगा। देन नेक्स्ट शॉप थी उसके ये इयररिंग्स की शॉप। यहाँ पे फुल ऑन फुल ऑन आपको सिल्वर ऑक्सीडाइज ज्वेलरी मिल जाएगी एंड क्वर्की ज्वेलरी मिल जाएगी। ये वाले पीसेस ना सरोजनी नगर में फिफ्टी रुपीज़ के मिलते हैं, बट ये वाले भैया वन फिफ्टी बोल रहे थे। तो यस, आप देख सकते हो कितना बड़ा ह्यूज कलेक्शन है इनके पास ऑक्सीडाइज एंड जंक ज्वेलरी का। एंड इनके पास ना colour oxidise and silver oxidise, black oxidise सारी ज्वेलरी मिल जाएगी। एंड इनके उप-, इनकी जो कलेक्शन होती है ना, इसके ऊपर आपको मिल जाएंगे चोकर्स वगैरह के सेट जो होते हैं। एंड इसी के सामने यहाँ पे भैया सेल कर रहे थे पोंचो।
तो ये था आपका थ्री, हमें भैया ने बोला था थ्री फिफ्टी का एक है पोंचो। सो थोड़ा बहुत अगर ऊपर नीचे हो जाता है तो भैया हंड्रेड फिफ्टी कम कर लेते हैं। बट इनके पोंचो का कलेक्शन मुझे बहुत अच्छा लगा। लाइक मैं ज़्यादा पहनती नहीं हूँ, बट जो दो मैंने लिए हैं वहाँ से, बट जो भी लिया ना मैंने इतने यूनिक एंड इतने क्यूट लिए हैं। सो, यहाँ पे आप देख सकते हो ये बोर्ड लगा हुआ है, इसके जस्ट नीचे ये एल शेप शॉप है जिसमें आपको एक राउंड का स्टॉल भी मिल जाएगा, सब मिल जाएगा। एंड इसी के राइट लोगे ना आप तो यहाँ पे आपको स्टार्टिंग में ही ये मिल जाएगी बैंगल की शॉप। एंड अगेन इसमें भी बोर्ड लगा हुआ वन फिफ्टी रुपीज़ के आगे वाला कलेक्शन था एंड टू फिफ्टी रुपीज़ का ये हैवी कुंदन सेट का पूरा आपको चूड़ियों का पीछे सेल बोर्ड मिल जाएगा। तो आप देख सकते हो कितना हैवी काम हो रखा है। लाइक कुंदन भी था वहाँ पे, मोती के काम वाली भी ज्वेलरी थी एंड अंदर इनकी शॉप में आ, मिल रहे थे ब्राइडल ज्वेलरी जो होती है ना, अगर आप ब्राइडल हैं और अगर आप ढूंढ रहे हैं एक अच्छी शॉप तो आप ये वाली शॉप चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको हैवी सेट्स भी मिल जाएंगे। And as you can see कितने सुंदर सुंदर कड़े हैं इनके पास। ये टू फिफ्टी रुपीज़ के हैं जस्ट। एंड यहाँ पे आपको प्लेन बैंगल्स भी मिल जाएंगे to mismatch your bangle set. And आप देख सकते हो यहाँ पे अंदर ब्राइडल भी है, नॉन ब्राइडल भी है। एंड इनकी कलेक्शन मुझे लिटरली बहुत ज़्यादा अच्छी लगी थी। Then मैंने आपको जैसा कि बताया ये एक पतली सी गली है, तो जो शॉप मैंने आपको पहले दिखाई थी उसी की बैक साइड है। तो यहाँ पे आपको लेस घोटे वगैरह का भी मिल जाएगा। एंड यहाँ पे आपको ना डिज़ाइनर ब्लाउजेज मिलेंगे as you can see. And यहाँ पे आपको ब्रालेट्स वगैरह भी मिल जाएंगे बैक साइड में। आप देख सकते हो कितना हैवी वर्क हुआ हुआ है एक ही ब्लाउज पे। सो ये हज़ार, पंद्रह सौ, दो हज़ार तक भी जाते हैं। एंड फिर मैं थोड़ा आगे अंदर गई थी तो यहाँ पे मुझे ना एक बड़ी क्यूट सी शॉप मिली है ना, कोरियन टॉप्स वगैरह सेल कर रहे थे। एज you can see कितने प्रिटी लग रहे हैं। एंड यस प्राइस रेंज थोड़ी हाई है, बट मैं ये कहूँगी अगर जहाँ वो प्राइस ले रहे हैं ना वो क्वालिटी भी दे रहे हैं। एंड यहाँ पे ना आपको बीच बीच में ना ऐसे ऐसे शोरूम्स मिल जाएंगे जहाँ पे आप you know काफ़ी ज़्यादा एथनिक लहंगाज वगैरह शॉप कर सकते हो। एंड एक शॉप थी जहाँ पे कोरियन ज्वेलरी मिल रही थी, बिल्कुल डेंटी कोरियन ज्वेलरी मिल रही थी यहाँ पे। सो, ये भी मुझे बहुत अच्छी लगी थी। एंड ये वन फिफ्टी रुपीज़ का सेल था इसके ऊपर। एंड अंदर जा अंदर आप जाओगे ना इसमें अंदर भी आपको काफ़ी ज़्यादा traditional jewellery plus junk jewellery भी मिल जाएगी। एंड यस इसी के जस्ट फ्रंट पे था, ये ग्लोबल बुक्स के सामने था, मतलब साइड में एक लेदर का शॉप, मुझे एक लौता लेदर का शॉप मिला था जो लेदर बूट्स वगैरह सेल कर रहे थे। एंड सच बताऊँ इतना अमेजिंग कलेक्शन था। बट ना सेम कलेक्शन ना आपको सरोजनी नगर में मिल जाएगा एंड that to थोड़ा कम प्राइस में। नाउ आप ये देख सकते हो बैग्स अफेयर में आपको क्रिस्टन डियोर, गुची, फेंडी, इनके फर्स्ट कॉपी ड्यूप्स, वो भैया बोल रहे थे कि फर्स्ट कॉपी ड्यूप्स होते हैं। एंड आप ये देख सकते हो जन सुविधा के नीचे मुझे ये एंड शॉप थी जहाँ पे सन ग्लासेस मिल रहे थे। एंड ओ माय गॉड, इतने अच्छे सन ग्लासेस मैंने सरोजनी में भी नहीं देखे। इनकी क्वालिटी टॉप नॉच थी, इनके पास वैरायटी टॉप नॉच थी। इनके पास आप क्वर्की ले सकते हो, मेंस वीमेंस कलेक्शन सारा ले सकते हो। मैंने भी यहाँ से लिया है एक सन ग्लासेस एंड मुझे बहुत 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 अच्छा लगा इनका collection. And as you can see मेरी सिस्टर थोड़ा फ्लॉन्ट कर रही है। So yeah guys, that is it for today's video. Subscribe.